दोस्तो हमारे देश में भगवान के प्रती सची श्रद्धा केवल इनसानों में ही नहीं पशुपक्षियों में भी है भगवान श्रीकरशन की नगरी द्वारिका के इतिहास में शायद ये पहला मौका है जब द्वारिका धीश मंदर के दर्वाजे आधी रात को खोले गए जिया दोस्तो बुद्वार की रात यहां कुछ ऐसा ही हुआ मंदर के पट किसी वी आईपी के लिए नहीं बलकि 25 गायों के लिए खोले गए और ये गाय अपने मालिक के साथ 450 किलो मीटर की पैदल यात्रा करके कक्ष से द्वारिका पहुँची थी दरसल कक्ष में रहने वाले महादेव देसाई की गोशाला की 25 गाय करीब दो महिने पहले लंपी वायरस से ग्रस्त हो गई थी इस दोरान पूरे सोरास्टर में लंपी वायरस से गायों के मरने का सिलसिला जारी था इसी बीच महादेव ने भगवान द्वारी का धीस से मननत मांगी कि अगर उनकी गाये ठीक हो गई तो वे इन सब गायों के साथ आपके दर्शन करने जाएंगे अब मंदिर प्रशाशन के लिए सबसे बड़ी समस्या गायों की मंदिर में एंट्री को ले करी थी क्योंकि यहां दिन बर हजारों भक्तों की बेड़ रहती है ऐसे में गायों के पहुचने से मंदिर की विवस्था बिगड़ जाती इसलिए तैक ही आगया कि मंदिर आधी रात को खोला जाए ऐसा भी सोचा गया कि भगवान शिरी कृष्ण तो गायों के ही भक्त थे तो वे रात में भी इन्हें दर्शन दे सकते हैं इस तरह रात के बारा बजे के बाद मंदिर के दर्वाजे खोले गए दौरिका पहुँचकर गायों ने सबसे पहले भगवान दौरिका धीस के दर्शन करने के बाद मंदिर की परिक्रमा भी गी इस समय भी मंदिर परिसर में कई लोग गायों के स्वागत के लिए मौझूद थे मंदिर में पुजारियों ने भगवान के परसाद के अलावा इनके लिए चारे और पानी की भी विवस्तागी थी महादेव बताते हैं कि भगवान दौरिका धीस पर सब कुछ छोड़कर मैं गायों के इलाज में लग गया कुछ दिन बाद ही गाये ठीक होने लगी और करीब 20 दिन बाद सबी 25 गाये पूरी तरह सुस्थ हो गई और इतना ही नहीं गोशाला की दूसरी गायों में भी लंपी वाइरस का संकर्मन नहीं फैला इनके पूरी तरह सुस्थ हो जाने के बाद मैं इन्हें लेकर पैदल ही कक्ष से द्वारिका के लिए रवाना हो गया तो दोस्तों इस प्रकार महादेव भाई 25 गायों और 5 गायों के साथ 17 दिन की दूरी तय करके द्वारिका धीश मंदिर पहुंचे पैदल और ये द्वारिका नगरी भावुक हो उठी भगवान द्वारिका धीश को गौल कहा जाता है क्योंकि भगवान क्रश्ण गायों के बहुत प्रिय थे और हमेशा गायों के बीच देखे जाते थे तो सोभाविक है कि गायों में लंपी वायरस नामक भयानक रोग होने पर भगवान श्री कृष्ण भी निराश हुए होंगे फिर हाल ही में हुई इस घटना ने पूरे द्वारी का शहर को भावुक कर दिया और दोस्तों अगर आप भी पूरी जानकारी जानके ये पूरी घटना देखकर भावुक हो हों तो एक बार कमेंट में जै श्री कृष्ण जरूर लिखिएगा मिलती हूँ आपको अगले वीडियो में तब तक के लिए जै श्री कृष्ण